हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सबी आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे वेलकम बैक टू मैं अदर ब्लॉग तो अभी मैं जाने वाली हूँ सैथपूर क्योंकि वहां पे था कुछ काम इसलिए हम सब कोई जा रहे हैं मैं ममी चाची और करना जी हम सब कोई जा रहे यह है देशी गूर जिसे मिठा बोलते हैं मिठा तो यहां पे मिठा अच्छा था तो ममी मिठा ले फिर मुझे दिग गया मिठी का गुलक तो बहुत दिन से बनता और दीदी भी बोली थी तो यहां पे मैं मठी का गुलक ले रहे हूँ छोटा वाला ही ले रही हूँ ममी ब तो लठी लेना ही था क्योंकि जब जब भी वहार आते हैं तो Şu ममी ले थी हमेशा तो यहां पे बहुत सर सिंगार न धुकान भी ठाट तो ममी युश्ट ले रही थी और मैं अपना बस इधर उधर घूम रही थी दीख रही तो यहां से हम आगा चलते हैं फिर ममी आपे अपना लटी-वटी पसंद करती दूसरे दुकान से करन यहां पर ममी को कुछ पसंद नहीं आया और जो आया तो उसमें मतलब कि आइस नहीं ता तो फिर हम लोग गुए दूसरे दुकान पर और फिर ममी वहां से लिलटी और फिर हम लोग चलते आगे और ममी यहां आएगे और साड़ी नहीं लेगी ऐसा तो हो ही नहीं सकता फिर बोली कि मुझे साड़ी लेना है तो मैंने बोला चल दो ले लीजे तो यहाँ पे ममी ले रही थी अपने ले साड़ी आई थी लेने के लिए एक और अपी आप देखना कि कितना सारा ले रही है क्योंकि मेरी ममी का आदत है जहाँ जाए कि साड़ी तो लेना ही लेना है फिर हम लोग यहाँ से निकल जाते है घर की लिए तो यहाँ पे हम लोग चल रहे है पैदल ममी और चाची जा चुकि यह बाइक से एक भाईया मिल गएते तो उनके साथ चली कि और मैं यहाँ पैदल जारी हूँ क्योंकि गाओं में रिक्सा मिलता नहीं हमारे एक किलोमेटर जितना पैदल चलना ही पड़ता है तो यहाँ पे आके मैं घर पे ठक गई थी फिर यहाँ पे मैंने सुचा के ब्लॉक को एंड करते फिर सुचा के नहीं सारी में तिखा देती कि कितना सारी ले तो आप यहाँ पे देखिए यह देख सकते हैं आप खूदी देख लीजे कितना सारी लेने गई थे और कितना लेके आए और फिर यहाँ पे हम लोग खा रहे हैं मूरी कचरी जलेबी गाओं आये तो इतना तो खाएं गई ना मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में तब तक लिए म आर कर बाइ